तो भाई लोग जो ये SA20 है ना, काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता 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 चला जा रहा है। मतलब अभी लगता है कि अभी तो शुरू हुआ, आज हम पहुंच गए मैच नंबर 15 पे। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें SA20 match number 15, ये जो मैच है ना Durban Super Giants versus Pretoria Capitals के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे Durban Super Giants की बात करें तो चार मैच खेला, दो जीता दो हारे, मतलब एक जीत रहे हैं एक हार रहे हैं। लेकिन इनको भी पता अगर एक जीतेंगे एक हारेंगे तो काम नहीं चलेगा, क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा करते हैं ना, अब यहाँ से बैक टू बैक मैचेस जीते हैं। वहीं बात करें Pretoria Capitals के तो चार मैच खेला, तीन जीता, बस एक हारा, और इसमें से एक मैच पे ना बोनस पॉइंट भी अपनी झोली में डाल के लाए। तो मतलब तेरह पॉइंट के साथ ना सबसे टॉप पे बने कौन, Pretoria Capitals. मतलब Pretoria Capitals वाले कह रहे हैं कि जो कैपिटल्स का मतलब होता है ना वो राजधानी, राजधानी मतलब जो भी कंट्री होती है, जो भी देश होता है, जो उसकी राजधानी होती है ना वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ऐसे जो SA20 लीग चल रही है, इसमें जितनी भी टीमें हैं, इसमें जो जो कैपिटल टीम है ना, इसको तो इंपॉर्टेंट होना चाहिए ना। अगर ये सबसे ज्यादा मैच नहीं जीतेगा तो फिर SA20 के कैपिटल कहलाने का मतलब कहलाने के लायक नहीं रहेंगे। जब SA20 का कैपिटल्स बनना है तो कैपिटल बन के दिखाना पड़ेगा। भाई आपकी बात तो मान गए, अब तो बढ़िया खेल रहा है। वहीं Durban Super Giants बोले अरे आया बड़ा कैपिटल्स, मतलब तू कैपिटल से तो हम कुछ भी करें हारे, ऐसा हो ही नहीं सकता। हम ना मैदान फतेह करने आए हैं और मैदान फतेह करके ही जाएंगे। तो भाई लोग जो ये मैच होगा कौन सी टीम करेगी अपने नाम, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, बस पूरी वीडियो आपको देखनी है, आपको सारा माजरा समझ में आ जाएगा। तो चलो फिर जल्दी से मैं स्टार्ट कर लेता हूं, आप भी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। तो करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में है, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिएगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो मैच है ना फ्राइडे ट्वेंटी जनवरी इंडिया टाइम अनुसार नाइन पी एम, यानी रात को वही टाइम जो इनका टाइमिंग है, आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। यहाँ मुकाबला खेला जाएगा किंग्स में डरबन में। यहाँ के मैदान पे बात करें तो SA20 के दो मैच खेले गए, दोनों ही मैच में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड हुआ और दोनों ही मैच हाई स्कोरिंग हुए। लेकिन यहाँ की पिच के जो मतलब ओवरऑल आंकड़ों के हिसाब से एवरेज स्कोर की बात करें तो वन फिफ्टी एट, एक सौ अट्ठावन रनों का है। टारगेट चेज की बात करें तो 154, एक सौ चौवन के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 170, 170 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। एक सौ चौवन से 170 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग जो आज का मैच है ना, आपको मीडियम स्कोरिंग या फिर हाई स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है?
क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ड्राई एंड हार्ड है। मतलब जब बॉल नया होगा, जब मैच शुरू होगा पिच पे, तो जो बॉल होगा ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आएगा, चौके छक्के भर भर के लगेंगे। और यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है ना वो भी थोड़ी सी मीडियम है, ना बहुत ज़्यादा बड़ी कह सकते हैं ना बहुत ज़्यादा छोटी कह सकते हैं। तो शुरू में रन काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो जो टीम यहाँ पे शुरू में रन बनाएगी और फिनिश भी अच्छा कर जाएगी तो मैच हाई स्कोरिंग हो जाएगा। अगर शुरू में रन बनाया लेकिन फिनिश अच्छा ना कर पाएंगे तो जो मैच होगा थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग हो सकता है। और अगर हम यहाँ की पिच पे हेल्प की बात करें तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना, जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है, जब पिच थोड़ा सा टूट जाता है, तो जो उनकी बॉल होती है वो टर्न करती है, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको थोड़ा बहुत हेल्प मिलता है। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में काफ़ी ज़्यादा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 41 से 46 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो Durban Super Giants ने दो मैच खेला, एक जीता एक हार गए। मतलब अपने ही घर में एक जीता एक हारा। मतलब जो शुरुआत हुई थी अपने घर में हार के साथ हुई थी, लेकिन उसके बाद बोले ना जी अपने घर में तो कैसे भी करके जीतना है, और जीत गए। अब Pretoria Capitals आया इनके घर में इनको टक्कर देने के लिए, देखते हैं क्या टक्कर दे पाएगा या मुंह बना के निकल जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Durban Super Giants की, जिन्होंने चार मैच खेला, दो जीते दो हारे, इनके आठ पॉइंट से। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक कोई भी चेंज ना होगा। अगर हम इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो भाई साहब क्या गजब की इनकी बल्लेबाजी चल रही। काइल मेयर्स और बियान मुल्डर ओपन करने आ रहे हैं, जबरदस्त शुरुआत दिलाना है। उसके बाद क्विंटन डिकॉक आते हैं, भर भर के रन मारते हैं। हेनरी क्लासेन की बात करें तो ये भी जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो मतलब जो ऊपर के चार बल्लेबाज है, टॉप फोर बल्लेबाज, वो काफी गजब की फॉर्म में, और इनके पास तीन ऑलराउंडर ऐसे हैं ना जो अकेले दम पे मैच को पलट सकते हैं। कौन है वो allrounder? Dwaine Pretorius, Jason Holder और क्रिस्टियन जोनकर। ये तीनों ऐसे ऑलराउंडर हैं जो जबरदस्त गेंदबाजी भी कर सकते हैं, मतलब टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट गेंदबाज कह सकते हैं, और जरूरत पड़ने पे अपनी टीम के लिए बढ़िया बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो रीस टोपली और हर्दिस बिलजोन जैसा इनके पास जबरदस्त तेज गेंदबाज है जो काफी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। अगर हम यहाँ पे रीस टोपली की बात करें तो गजब के फॉर्म में भी है। हर्दिस बिलजोइन की बात करें तो टी ट्वेंटी का स्पेशलिस्ट गेंदबाज कह सकते हैं, और केशव महाराज जैसा इनके पास स्पिनर्स है। तो मतलब जो इनके पास ऑप्शन है ना, चाहे बल्लेबाजी की बात करो तो नौ नंबर तक बल्लेबाजी दिखती है, गेंदबाजी ऑप्शन की बात करें तो आठ नौ गेंदबाजी ऑप्शन दिखते हैं। और ऐसे नहीं कि बस काम चलाऊं, सारे जबरदस्त गेंदबाज हैं भाई साहब। तो जो इनकी टीम है काफी ज्यादा परफेक्ट है टी ट्वेंटी के हिसाब से, काफी ज्यादा मजबूत नजर आ रही है। वहीं दोस्तों Pretoria Capitals की बात करें, चार मैच खेला, तीन जीते, बस एक हारा, एक झोली में बोनस पॉइंट लेकर आए हैं, तो तेरह पॉइंट से टॉप पे बने हुए हैं। अगर हम इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो लड़के नए हैं। अगर हम बात करें बिल जैक्स की, फिलिप सोल्ट की, लड़के नए हैं, लेकिन जब मारना शुरू करते हैं, जो शुरुआत करते हैं ना, सारे देखते रहते हैं इस लौंडों को हुआ क्या, इनको कोई टेंशन वेंशन नहीं होती क्या, ये मारते रहते हैं। रिली रोसो की बात करें, बल्ला नहीं चला, रिली रोसो अभी तक चले नहीं है, लेकिन जिस दिन ये भी चलेंगे तो इनकी जो बल्लेबाजी है और भी ज्यादा खतरनाक दिखेगी।
बाकी थेनिस द बरियन और सैंड डेड बेल्स की बात करें तो जरूरत पड़ने पे ये भी आते अपने हाथ दिखाते हैं, हालांकि बहुत लंबी लंबी पारी नहीं खेल पाए लेकिन काम भर का बढ़िया कर रहे हैं। जिमी निशाम की बात करें तो भाई साहब जेम्स निशाम पता नहीं क्या खा के आते हैं, या तो छक्के छक्के या तो आउट, या तो छक्के छक्के या तो आउट। और जरूरत पड़ने पर जो उनके कप्तान है वेन पार्नेल वो भी खड़े हो जाते हैं। ईथन बोज, मीगल पिटोरियस ये भी थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं, तो ये भी कह रहे हैं कि हम किसी से कम है कि हम भी आठ नौ नंबर तक थोड़ी बहुत तो बल्लेबाजी कर ही लेते हैं। बाकी जो इनकी तेज गेंदबाजी है वो भाई साहब काफी ज्यादा कमाल की, क्योंकि वेन पार्नेल और ईथन बोज जो है ना काफी ज्यादा जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं। बाकी अगर हम इनके स्पिनर्स की बात करें, आदिल रशीद अभी थोड़ा महंगे साबित जरूर हो रहे हैं, हालांकि विकेट एक आता निकाल लेते हैं, लेकिन आदिल रशीद वो एक्सपीरियंस है, जब रंग में आएगा तो सामने वाली टीम के रंग के भंग कर जाएगा। तो जो इनकी भी टीम है ना वो काफी ज्यादा बैलेंसिंग, काफी ज्यादा बढ़िया नजर आ रही है। अगर हम यहाँ पे देखें तो कंपेरिजन बराबरी का है। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा चलो जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करता है और आपका भाई कोई हीरो या सेलिब्रिटी है भी नहीं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई है। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। और करना है क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करते हैं, जो मैच है ना वो 50 50 50 Durban Super Giants और 50 Pretoria Capitals. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो ये मैच है ना Pretoria Capitals अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है जो ये मैच है Pretoria Capitals अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको वहीं मेरे Telegram पे मिलेगी। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में है, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज का ध्यान देना भाई साहब, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज्यादा नकली Telegram चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.